हेलो एवरीबन वेलकम टू स्टडी टाइम विथ न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो उत्तर प्रदेश पुलिस कॉंस्टेबल दोहजार चौबिस का री एक्जाम होना प्रारंब हो गया और इसका आज फस्ट और सेकंड सिफ्ट का जो एक्जाम है वो अच्छे तरीके से स परवाय जा रहा है तो पहले दिन तो ऐसा कहीं भी कुछ भी देखने को नहीं मिला कि कोई भी गड़बड़ी हुई हो या कहीं से कोई ऐसी खबर आई हो बड़िया तरीके से जो पेपर है वो संपन हो गया है और अब इस एक्जाम की बात करें कि पेपर कैसा रहा है में जो कट ओफ है वो क्या जा सकती है हला कि अभी कट ओफ का एक्जेक्ट जो अंदाजा है या कहें विसलेसन है वो नहीं किया जा सकता क्योंकि अभी एक्जाम जो है केवल एक ही दिन हुआ है और अभी आपका और भी आगे तिन चार दिन जो एक्जाम है वो चलना है तो क सारी चीजे देखते हुए जो अभी तक अंदाजा लगाया जा रहा है वो है कि इसके आसपास जो है वो चीजें रह सकती है तो अगर आपका आगे एक्जाम है आगे आने वाली सिफ्टों में तो आप जो आज का पेपर हुआ है उन दोनों सिफ्ट के पेपर को देखिए उनक आपकी जिनका एक्जाम हो गया है तो निश्चित तोर पर उन्होंने जो तैयारी की थी वो परिक्षा में आज बो दिखा कर आ गए है तो पेपर के लेवल की अगर बात की जाए जो आपके चारो पोर्शन थे जो आपका रीजनिंग था जो मैत था जो हिंदी था और जो ज तो चारो पोर्शन में देखिए सभी बच्चों का पॉइंट ओफ व्यू जो है अलग अलग रहता है लेकिन अगर मैं एक मोटा मोटी तोर पर बात करूँ कि जो पढ़ने वाला विद्यारती है जिसने मन लगा कर पढ़ाई की है जिसने जो पिछले चार-पांच महीने नि इजी टू मॉडरेट जो एक्जाम है वो रहा है अब जिसने बिलकुल पढ़ा ही नहीं है फिर वो बोलेगा कि हार्ड आया है ये चीज़ हार्ड आया है तो निश्चित तोर पर उनके लिए ये जो एक्जाम है वो हार्ड ही रहा है क्योंकि जब आपने कुछ पढ़ा ही न लेगा और इसमें जो अच्छा खासा जीएस पूछा गया है तो जीएस में जो विद्यारती हैं वो थोड़े से अटके हैं जिन्होंने बिल्कुल ही तैयारी नहीं किये डंग से पढ़ाई नहीं है वो बोल रहे हैं कि कठिन आया तो निश्ची तोर पर उन्हें दस से बारा क क्वेशन करने में भी जीएस में प्रॉब्लम आ रही है लेकिन जिन्होंने अच्छे से पढ़ाई किये ठीक ठाक तौर पे भी पढ़ाई किये तो वो आराम से 25 क्वेशन तक जो है 20 से 25 क्वेशन कर ले रहे हैं विद्यारती रिजनिंग भी सेम थोड़ा सा कह सकते हैं हुआ नहीं था कि अरे ये क्या आ गया ये क्या होगा आखिर यूपी प्लिस के एक्जाम में ऐसा कैसे पूछ सकते हैं ऐसी होने वाली चीज़ें जो हैं बिल्कुल भी देखने को नहीं मिली है और जो पिछला एक्जाम हुआ था आपका जो अभी जो लीक हो गया था उस ए लीक वाला पेपर था पहले और इस बार जो है फिर से बनाया है तो थोड़ा बहुत इंप्रोव्मेंट आपको देखने को मिलता ही है और ऐसा भी नहीं है कि पेपर पुराना था क्योंकि इसमें करेंट अफिरस के कोशन नए नए पूछे गए थे अभी जोन के कोशन जो है कोशन एक सो बीस एक सो पचिस तो यह एक बहुत अच्छा जो अटेंट है वो आपकर के आए है अब इस एक सो बीस और पचिस में आप से यह नहीं कहा जा रहा है कि पूरे सही है इसमें आप 10-15-20 कोशन गलत भी करके आयोंगे तो तो ओवर आल आप एक सो कह सकते हैं कि 5 य है और अगर आपने 90 या 100 कोश्चन भी टच कर लिये हैं तो ये आपके लिए एक अच्छा स्कोर जो है वो रहने वाला है और अगर आपके सम्तिंग इतने कोश्चन हो रहे हैं तो आप लोग आपका एक्जाम हो गया है तो आप एकदम अच्छे से तयारी में जो रनिंग है उसकी लग सकते हैं और फीमेल का तो वैसे भी कट ओफ कमी जाता है बाकी आपको पहले ही बताए कि कट ओफ का अभी पूरी तरीके से जो 100% सटीक विसले सड़े वो नहीं किया जा सकता है क्योंकि बाकी की सिफ्टों का भी अभी देखना हुआ हाला कि बाकी की सिफ्टों में 19 और 20 का ही अंतर रहेगा बाकी नॉर्मलाइज होके दो तीन नंबर उपर नीचे ही होगा इससे ज्यादा कोई फर्क पड़ेगा नहीं तो सेम ही रहता है थोड़ा बहुत उपर नीचे कर दिया जाता है तो बाकी यह था यहां के वीडियो में हम देखेंगे जब यह एक्जाम आपके सारी सिफ्टों के अब कंप्लीट हो जाएंगे बाकी आप लोग अच्छे से लगे रहे यह तैयारी में और कोसिस करिए कि जादा से जादा जो सही कोश्चन है उनको अटेम्ट करने की जो कोसिस है वो करे बाकी तु लग रहा ऐसा नहीं कि बस लगा के ही आजाना है ठीक है चलिए बेस्ट आफ लाग जिनका आगे एक्जाम है मिलते हैं नियू इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ थैंक्यू